दोस्तों, अगर आपने भी अपना इनकम टैक्स का फाइल किया है, यानी आपने भी इनकम टैक्स फिल किया है, वह आप अगर इनकम टैक्स का स्टेटस चेक कर रहे हो तो आपको वहां पर शो कर रहा है स्टेटस में No records Found। वह नीचे ये मैसेज जो है इस तरह से, your assessing officer has not send this refund to refund banker, please contact your assessing officer. In this refund has been sent by assessing officer within the last week, you may wait for a week and again check status. इस तरह का अगर मैसेज आपके पास भी दोस्तों शो कर रहा है जब आप अपना स्टेटस जो है इनकम टैक्स का चेक कर रहे हो, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए कि Assessing Officer का बोल रहा है तो आप अपने Assessing Officer का किस तरह से पता कर सकते हो और Assessing Officer से जो है आप मेल पर किस तरह से कॉन्टेक्ट कर सकते हो। तो मैं इस Video Me Aap Ko Complete Procedure बताऊंगा कि आप अपने किस तरह से अपने Assessing Officer का यानी AO का पता कर सकते हो और किस तरह से आप जो है AO को जो है ईमेल करके और अपनी आईटीआर की फाइल का जो है प्रोसेसिंग फास्ट करवा सकते हो। तो अगर आपको भी इस तरह का कोई मैसेज रिसीव हुआ है या स्टेटस आप चेक करते समय इस तरह का शो कर रहा है तो Video को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। Video में जो है Complete Procedure बताया गया है कि किस तरह से आप अपने Assessing Officer को से कॉन्टेक्ट करके पता करके और उसको मेल वगैरह भेज सकते हो। तो इसके लिए Video को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, वह Assessing Officer का पता कीजिए और Assessing Officer को मेल जो है Video में बताए हुए तरीके से मेल कीजिए। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के। दोस्तों, इनकम टैक्स की फाइल का AO के द्वारा स्टेटस चेक करने के लिए यानी अपनी आईटीआर का जो है प्रोसेसिंग चेक करने के लिए आपके पास चाहे फ़ोन हो या लैपटॉप हो, आप जो भी ब्राउज़र यूज कर रहे हो ब्राउज़र को फर्स्टली आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में आके सबसे पहले आपको टाइप करना है इनकम टैक्स। इनकम टैक्स आपको टाइप करके और सबसे पहले आपको इनकम टैक्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। तो इस तरह से इनकम टैक्स का जो है पेज मेरे सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें जो इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसे इसमें सेकेंड नंबर की होम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही कुछ समय बाद में जो है मेरे सामने जो होम पेज है इनकम टैक्स की वेबसाइट का वो मेरे सामने खुल के शो हो जाएगा। तो इस तरह से जो है हमारे सामने इनकम टैक्स का जो है होम पेज जो वेबसाइट का खुल के शो हो गया। अभी आपको क्या करना है, पेज को ऊपर की तरफ आपको फुल्ली स्क्रॉल कर देना है और स्क्रॉल करने के बाद एक ऑप्शन यहाँ पर आपको शो करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑप्शन है KnowyourAO। ये KnowyourAO का जो ऑप्शन है इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है कुछ इन्फॉर्मेशन इसमें हमारे को जो है पैन कार्ड नंबर और अपना जो है रजिस्टर्ड मो-, मोबाइल नंबर है वो इसमें एंटर कर देना है। और एंटर करने के बाद हम जो है अपना स्टेटस जान सकते हैं कि AO की फाइल ने मेरे को जो है आगे प्रोसेस किया है या कुछ रिमार्क वगैरह दिया है। तो इस तरह से दोस्तों हमारे को पता चल जाएगा कि कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रखी है, या फिर अगर AO ने हमारी फाइल को प्रोसेसिंग नहीं किया है तो या, या कुछ गड़बड़ च-, चल रही है, AO डिले कर रहा है, तो यहाँ पर हमारे को एक Email Id भी जो है AO की पर्सनल Email Id हमारे को मिल जाएगी। उस पर्सनल Email Id के ऊपर हम जो है कंप्लेन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे को जो है कंप्लेन जो है AO के पास ही करनी है, क्योंकि हमारी जो इनकम टैक्स की फाइल है, फाइल का अप्रूवल जो है AO से ही होता है।
AO से हमारा अप्रूवल हो गया, उसके बाद में कुछ ही दिनों बाद में हमारे अकाउंट में जो है पैसे क्रेडिट हो जाएंगे। और इसमें आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपकी जो फाइल है वो सबसे पहले किस इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास जाती है, यानी कोई भी फाइल सीपीसी बेंगलोर ने जाके अलग-अलग जोन में जहां पर आपका पैन कार्ड बना हुआ है उसी जोन में आपकी इनकम टैक्स की जो है फाइल जाती है। तो इससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि मेरा जो इनकम टैक्स का फाइल का जो प्रोसेसिंग हो रहा है वो किसके द्वारा हो रहा है, यानी कहाँ का जोन के द्वारा मेरी इनकम टैक्स की फाइल का जो है प्रोसेसिंग हो रहा है। तो इसमें आपको सब कुछ पता चल जाएगा। सबसे पहले अगर आपका इनकम टैक्स की फाइल नहीं आई है तो सबसे पहले आपको यहीं पर जाके चेक करना है और यहाँ पर आपको कंप्लेन ईमेल आईडी भी मिल जाएगा। तो यहाँ जाके आप जो है ईमेल आईडी के द्वारा मेल भी कर सकते हो कि मेरा जो है इनकम टैक्स का रिफंड अभी तक क्यों नहीं आया। तो दोस्तों लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, जैसे ही लोड हो जाएगा इस तरह का पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। तो know your judicial assessing officer, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना जो है सिर्फ इसमें आपका अपना पैन कार्ड नंबर और जो है रजिस्टर्ड मो-, मोबाइल नंबर है, दो ही चीज़ हमारे को फिल करनी है। फिल करने के बाद जो कंटिन्यू का ऑप्शन है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं कंटिन्यू के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही मेरे सामने जो है पूरी की पूरी डिटेल जो है मेरी खुल के शो हो जाएगी। तो जैसे ही मैंने ये दो चीज़ फिलअप की है, मेरे रजिस्टर्ड मो-, मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ गई है। वो ओटीपी मेरे को यहाँ पर, जहाँ पर ओटीपी के बॉक्स बने हुए हैं, 6 डिजिट की ओटीपी आई है, वो ओटीपी मेरे को यहाँ पर एंटर कर देनी है। ये मैंने जैसे ही मैंने ओटीपी डाल के इसको कंटिन्यू किया, आप देख सकते हो कि इसमें ऑप्शन आ गए हैं। तो यहाँ पर know your judicial assessing officer, तो यहाँ पर आपको पेन, आधार और इंडियन सिटीजन और आपका एक्टिव है कि नहीं है स्टेटस शो कर दिया। इसके बाद में आप जो है जुडिशियल डिटेल में देख सकते हो आपका area code, AO type, range code, AO number और टैक्स पेयर जुडिशियल यानी वार्ड नंबर 15 और यहाँ पर जो मेरा जगह दी हुई है यहाँ पर मेरी इनकम टैक्स की फाइल गई है। इसके बाद में बिल्डिंग नाम, IT tower, email ID. तो दोस्तों ये आपको अपना पूरा प्रोसेस यहाँ से मिल जाएगा। तो अगर आपकी फाइल इनकम टैक्स कई दिनों से आपका रिटर्न नहीं हो रहा तो इस तरह से आपको जो है सबसे पहले आपकी अपनी डिटेल चेक करनी है और डिटेल में आपका क्या वेरीफाई है कि प्रोसेसिंग चल रहा है कि क्या है, कुछ है तो यहाँ पर आपको नोटिस के रूप में शो भी कर देगा। और अब जो ईमेल एड्रेस दिया हुआ है इसके ऊपर आपको मेल कर देना है सबसे पहले। तो दोस्तों यहीं से हमारी जो है फाइल इनकम टैक्स की जो है यहीं से हमारी फर्स्टली जो है अप्रूवल होके और सीपीसी बेंगलोर को जाएगी। जैसे यहाँ से अप्रूवल हो जाएगी हमारे पैसे जो है क्रेडिट हो जाएंगे। तो दोस्तों ये था मेरा छोटा सा वीडियो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.